ओम स्री गनीशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक श्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 फरवरी गुरुवार के रासी फलक के बारे में कि इहां दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपून जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए गुरूवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपके वित्य इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुपूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोगे लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबनित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिलेश शकवे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जैंगे और रिष्टे में दोबारा मधूरत आएगी परतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्टे के लिए बहुती लाबदायक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्रोग्राम बनेगा जिससे बहुत अधिक शान्ती और हलका आप महसूस करेंगे घर में शुक्षविदा संबंदित वस्तू के भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रियासरत रहें अपने उसूलों और सिध्धानतों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करें प्रभावसाली वे प्रतीबावान लोगों के साथ में अधिक समय व्यतित करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में वरत दी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं जापके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजर्गों की सला से संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नुकसान कर सकता है इसलिए सावधान रहें घर के किसी बुजर्गों के स्वास्त को लेकर भी आज चिंता रहेगी डॉक्टर के पास भी जाना पढ़ सकता है दोस्तों साती सात आपको भी अपने स्वाभाव से एगो को खत्म करना होगा जिससे प्रेसानिया जल्द ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरे से विचार आप हवश्य करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकारत्मक विचार उठ सकते हैं परंतु आप जन्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फालतु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे अपने महत्वपून कागजातों को बहुती अधिक समाल कर रखें क्योंकि अगर खो गए तो प्राप्ती नामुम्किन लग रही है घर में भी छोटी सी बात पर एक कारण ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए जादा क्रोध करने से बचें दोस्तों सामाजिक गति विदियो पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं परन्तु इन बातों पर ध्यान ना देकर आप अपने कर्म पर लगे रहें परन्तु घर के वरिष्ट लोगों का मान सम्मान अवश्य से बना कर रखें दोस्तों बात कर लेते हैं जापकी लव लाइफ के शिरहने वाली हैं दोस्तों जीवन साती की भवनाओं का आप सम्मान करें इससे संबंद और अधिक मजबूत होंगे प्रेम संबंद मर्यादा पूर्ण रखें किसी विपरीत लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आज चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरण आज बहुती शुकद रहेगा पती पतनी का आपसी सयोग घर में शुक्षांती बना कर रखेगा प्रेम संबंदों के भी आने वाले समय में विवा में परिणित होने के पूर्ण रूप से योग बन रहे हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से शहयोग प्राप्थ होगा तथा घर में भी शकारात्मक वातावरण बना रहेगा दोस्तों साती सात अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे बच्चों के लिए भी निकालना आपके लिए आव भी वर्तमान परिस्तितियां का प्रभाब बन रहा है धन संबंदित लेने दिन में बहुत अधिक आप सावधानी रखें तो कि धोका होने की भी संभाव न लग रही है नोकरी पेशा व्यक्तियों के आफिस का माहोल बहुती आज सांती पूर्ण बना रहेगा कर छित्र में अगर किसी प्रकार का निवेश करने की आप सोच रहे हैं तो आज उस कारे को बहुती गंभीरता से अंजाम दें इससे आपको भैतरीन रिजल्ट प्राप्त होंगे दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा नोकरी में भी नई संभावनाएं मिलने की उम्मीद हैं दोस के हस्तोषेप से करमचारियों के बीच फूट पैदा हो सकती है इसलिए अपने निर्ण को प्रातिमिक तादे तथा वैवसाइक गतिविद्यों पर भी अपनी पैनी नजर रखें साथी साथ नौकरी पेसा व्यक्ति भी नौफिस में पॉल्टिक्स के सिकार हो सकते हैं कारणों से कार्य छेत्र में अधिक समय नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नौकरी पेसा वाले व्यक्तियों को अपने उच अधिकारियों का पूर्ण रूप से सेयोग प्राप्त होगा वैवसाइक छेत्र में कर छमता के लिए प्रोतसान प्राप्त होगा जिसकी वज़े से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपका स्वास्त बहुती उत्थम रहेगा तथा आप उरजा से भरपूर रहेंगे आज आप अ स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इश्णान आदिशे निर्वत्र होने के बाद गुरू से जुड़ी पीली भगवान श्री हरी विश्नु जी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्णों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशाने उकांत करेंगे और आपको इस प्रिकार दान करने से जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होगी और करना ना भूले धन्यवाद